चीज़ देखी थी, एक चैप्टर डिस्कस किया था जिसका नाम था न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तो एक्चुअली किसी कॉज की वजह से, किसी रीज़न की वजह से हम उसे कंप्लीट नहीं कर पाए थे, बट आज से मैंने एक नया सेशन, एक हाँ एक नया हमारा टॉपिक स्टार्ट कर दिया है। तो इस टॉपिक का नाम है हमारा the living world. तो एक्चुअली एक चीज़ देखना, ये जो सीरीज़ थी, ये सीरीज़ मैंने पिछले साल भी कंडक्ट कराई थी एंड ये सीरीज़ बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी, बहुत ज़्यादा। तो आपको मैं एक आज रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आज आपके पास एक हाई यील्ड समरी है, तो इस तरीके से इस चीज़ के साथ आप ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप फोर्टी डेज़ के बीच में अगर आप मुझे बीस घंटे भी दोगे, ओनली ट्वेंटी आवर्स, ज़्यादा एक्सपेक्टेड नहीं है। जैसे कि आपका फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, ऐसे भी टॉपिक्स में आपको बहुत कम समय के अंदर कवर करवा के देने वाला हूँ। तो आपसे बस एक रिक्वेस्ट है कि ये जो हमारी सीरीज़ है मेरे दोस्तों, ये हमारी सीरीज़ है, मतलब आज एक टॉपिक स्टार्ट हो चुका है, तो आपके सभी टॉपिक्स इस सीरीज़ के अंदर कवर होने वाले हैं। आज मैंने जो बुक यूज़ की है ना, वो बहुत स्पेशलाइज बुक है, तो इसके कॉपीराइट ओनर है, इसके कॉपीराइट ओनर है नीट इन अ वीक, ठीक है। तो इसका कॉपीराइट ओनर बिलोंग करते हैं Anisha Agarwal as well as the Aniruddha Agarwal sir ji, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ अग्रवाल सर, ठीक है। तो इसके कॉपीराइट ओनर हैं, तो आप इसको एजुकेशनल पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो। आज की बुक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज का सेशन वैसे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखना, सारांश कोर्स है नीट यूजी के लिए स्टार्टिंग हो चुकी है दिसंबर 24 से, आप इसके अंदर एनरोल कर सकते हो। आपके साथ आपके प्यारे एजुकेटर्स है जो कि आपको बहुत प्यारे तरीके से एक्सप्रेस करा के दे देंगे, पढ़ा के दे देंगे। तो यहाँ पर यूएसपी से आपके सामने सेल्फ बेस्ड लर्निंग है, असाइनमेंट्स मिल जाएंगे आपको, लेक्चर्स मिल जाएंगे, एक्सेस मिल जाएगा recorded classes by the India's top educators. And अगर आप हमारा कोड यूज़ करते हो मेरे दोस्तों, इन केस अगर आप हमारा कोड यूज़ करते हो जिसका नाम है VD1, आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई देता होगा, तो उसके अंदर आपको एक्स्ट्रा एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट मिलने वाला है। तो इस कोड को याद करना है VD1, जहाँ पर भी दिखाई दे वहाँ पर उसे आप यूज कर सकते हो। तो उसके बाद है हमारी एक नई बैच, इस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा नज़र रखिएगा मेरे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर मैं आपको खुद से भी पढ़ाने वाला हूँ फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, फिर बाद में आपका बायोटेक्नोलॉजी कवर करवा, करवा के दे दूंगा। मैंने आपको बोला था ना कि जो टॉपिक्स मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से करवा के लेने वाला हूँ वो सभी टॉपिक्स मैंने हैंड पिक किए हैं, मैंने आपको पढ़ाने का वादा किया है। तो ये बैच हमारी स्टार्ट होने वाली है ट्वेंटी जनवरी से। तो इसकी प्राइस वैसे बहुत कम है। क्यों? क्योंकि नॉर्मली हर एक कोर्स की प्राइस कितनी होती है, अगर जहाँ पर भी आपको फुल सिलेबस मिलता है, फुल सिलेबस मिलता है, कुछ टेस्ट मिलती है, इंपॉर्टेंट टेस्ट, उसकी प्राइस लगभग पचास से लेकर एक लाख तक होती है, मतलब इतने हज़ार तक आपकी होती है। बट इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है। आपके 90 डेज में सिलेबस आपको मिल जाएगा, पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा, आपके डाउट सॉल्विंग वगैरह सब कुछ प्लस क्लास के अंदर। तो बेस्ट क्रैश कोर्स है जिसके अंदर आप एनरोल कर सकते हो। मैं आपको बायोलॉजी इसके अंदर पढ़ाने वाला हूँ। इसका सेम आपके पास नया चीज़ है, तो इसके अंदर जल्दी से एनरोल करना, एनरोल करने के लिए हमारा कोड यूज़ करना है VD1। जब भी आप इस कोड को लगा दोगे तो आपको इसके अंदर एनरोलमेंट मिल जाएगी। नीट यूजी में सफलता पाए सीकर के टॉप एजुकेटर के साथ लॉन्च ऑफर है केवल फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंदर, तीन batch, growth batch, excel batch as well conqueror batch, इसके अंदर आप एनरोल हो सकते हो। तो चलो आते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। आज आपका दिल खुश होने वाला है।
आज आप खुशी से ऐसे उछलने वाले हो कि भैया thank you, thank you for bringing this series, क्योंकि आज की सीरीज बहुत ही बढ़िया होने वाली है। Hello hello Sneha, Vaibhavi, Sakshi, Sneha, yes. तो देखना आज के session के बाद आपका दिल सच में खुश होने वाला है। तो इस session को हम स्टार्ट करते हैं। तो एक्चुअली living world से आपके एक से लेकर दो क्वेश्चन आ सकता है, एंड अगर आपके हंड्रेड क्वेश्चन के पैकेजिंग पैटर्न एक्सक्यूज मी अगर पैटर्न के अकॉर्डिंग जाए तो एक से लेकर तीन क्वेश्चन मैक्स टू मैक्स ऐसे पकड़ लो, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे खास चीज़ है मेरे दोस्तों कि क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा सकते हैं, डायरेक्टली लाइन टू लाइन पूछे जा सकते हैं, या तो कोई स्टेटमेंट्स, इसके अंदर कोई तो स्टेटमेंट पूछा जा सकता है। तो इसके ऊपर आज हम गौर करने वाले हैं। तो सबसे खास पढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लाइफ क्या होता है, हम किसे बोलेंगे कि एक लाइफ होती है। जस्ट मेरे सामने देखना, मेरे पास एक वाटर बॉटल है, just imagine this is water bottle. तो मैं कैसे एक्सप्लेन कर सकता हूँ कि इसके अंदर लाइफ या नहीं है? तो उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं मेरे दोस्तों। एक तो ग्रोथ, मेरी वाटर बॉटल अगर ग्रोथ करती है तो पॉसिबिलिटी है कि ये लिविंग है, क्योंकि लिविंग ऑर्गेनिजम्स नॉर्मली ग्रोथ करते हैं, हम भी करते हैं ना, बचपन में इतुक से थे, फिर बाद में ऐसे ऐसे होके इतने बड़े हो चुके हैं, ठीक है। तो इसी के साथ रिप्रोडक्शन कर सकता है। अगर देखो हम अगर हमारा एग्जाम्पल लेंगे तो हम भी एक प्रोजेनी है हमारे पेरेंट्स की। वैसे अगर कोई भी एनिमल्स लेंगे तो वो भी एक प्रोजेनी होने वाली है ना, बट इसके अंदर कुछ एक्सेप्शंस आते हैं जिसे हम आगे जाके डिस्कस करने वाले हैं। मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म मतलब क्या, आपके बॉडी में ढेर सारे केमिकल्स हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, आपको पता है। तो उन चीज़ों में जो इंटरेक्शंस होती है, कुछ नई चीज़ें बनती है, कुछ पुरानी चीज़ें आपकी होती है, तो इसकी वजह से हम यहाँ पर मेटाबॉलिज्म को भी कंसिडर करते हैं। सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन, खुद का एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, एंड अनकॉन्शियसनेस, ये सभी चीज़ इसके अंदर आती है। तो ये क्या थी, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लाइफ, मतलब क्या कि अगर मेरी वाटर बॉटल जिंदा है तो इसके अंदर ये कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए, या तो होते हैं नॉर्मली इन द जर्नल, मतलब क्या जर्नली इसके अंदर पाए जा सकते हैं, इतना बेसिकली इतना इसका आंसर था। बट यहाँ पर आपको एक चीज है, डिफाइनिंग फीचर ऑफ लाइफ क्या होते हैं, what is the meaning of defining feature. एक चीज देखना कि आपके और मेरे बीच में डिफाइनिंग फीचर क्या है, एक डिफाइनिंग डिफरेंस क्या है, कि मैं आपको अभी इस मोमेंट पर पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ रहे हो, ये हमारा डिफाइनिंग फीचर है, अलग अलग फीचर है, हम इस चीज को इकट्ठे के साथ नहीं कर रहे हैं, डिफरेंट हमारे बीच में ये चीज होने वाली है। तो उसी के अंदर एक चीज आती है, जो भी चीज लिविंग होगी उसके अंदर मेटाबॉलिज्म होना ही चाहिए। जस्ट सपोज इस वाटर बॉटल के अंदर मेटाबॉलिज्म नहीं है तो मैं इससे नॉन लिविंग कहूंगा। मेरे पीछे कुछ तो छुपते जा रहा है, ठीक है, तो मैं इसे नॉर्मली हटता जाऊंगा तो आपको पीछे ये सभी जो वर्डिंग वगैरह है ना ये दिखाई देती जाएगी, तो इसे झट से फट देख ला देखा करो, ठीक है। तो इसके अंदर हम क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म लेते हैं। मेटाबॉलिज्म क्या कि अगर तू जिंदा है, अगर तू लिविंग है तो तेरे अंदर मेटाबॉलिज्म होना ही चाहिए, एक इसका रीजन होता है। दूसरा है सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, मतलब क्या, यहाँ पर एक चीज अच्छे से रखना, ऑर्गेनाइजेशन है मतलब क्या, एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म आपका लिविंग नहीं हो सकता, हम उसको भी कंसिडर करेंगे, बट उसका एक सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए कि बेटा उसके पास मिनिमम सेल तो है, सेल से तो बना है, उसके अंदर न्यूक्लियस है, जेनेटिक मटेरियल है, उसके पास साइटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म कुछ तो है, ऑर्गेनल्स है, तो उसके अंदर मेटाबॉलिज्म वगैरह चीजें होनी चाहिए, सेल ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आती है कॉन्शियसनेस, ठीक है। तो यहाँ पर आप कहोगे कि यार भैया कुछ लोग होते हैं जो कि कोमा में होते हैं, उनके पास तो कॉन्शियसनेस नहीं होता कि वो रिस्पॉन्ड नहीं कर पाते हैं। अगर मैं कुछ भी करेंगे जो कि एक्चुअली ब्रेन डेड होते हैं, तो एक एक क्वेश्चन आता है कि उन्हें हम लिविंग कहेंगे या नॉन लिविंग कहेंगे। तो बाकी के फीचर्स देख लो ना यार, बाकी के फीचर्स देख के आप उसे नॉन लिविंग या तो लिविंग में डिफाइन कर सकते हो। तो इसकी ट्रिक भी है कि अगर आपसे कोई पूछेगा, ये बुक की ही ट्रिक है, मेरी खुद की नहीं है, कि अगर आपसे कोई पूछेगा तो एनटीए पूछेगा कल जाके कि हमें बता दो जल्दी से कि defining feature of metabolism, actually defining feature of life कौन से है, तो आप इसको ट्रिक बता देना मेट सी सी, मतलब क्या, सी सी से जाके मिल लो। तो इसका आंसर है मेटाबॉलिज्म, मेट मतलब मेटाबॉलिज्म, सी फॉर आपका सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है and another C for your consciousness. तो ये तीन डिफाइनिंग फीचर्स हैं। अगर मैं लिविंग हूं, अगर मैं जिंदा हूं, तो मेरे अंदर ये तीनों चीजें होनी चाहिए। यस वैभवी, सबको पता चल रहा है, समझ में आ रहा है ना? अगर कुछ डाउट है तो comment section is always open for you. मैं कमेंट्स को पढ़ता हूं, मैं आपको आंसर करता हूं। आप जानते हो हमारा session इंटरेक्टिव होना चाहिए, मैं आपसे कुछ बोलूंगा आप मुझे उसका आंसर बता दोगे। तो इसी तरीके से हमने ये चीज़ देख ली है। मैं थोड़ा सा भी साइड में हटता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे बेटा। यस, तो यहाँ पर देखना कि ट्विन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ग्रोथ क्या होती है, ये आपके क्या है, एनसीईआरटी की लाइन है, इस चीज़ को देखना। ट्विन कैरेक्टरिस्टिक मतलब क्या, दो कैरेक्टरिस्टिक है जो कि आपकी ग्रोथ की होने वाली है। ग्रोथ की ग्रोथ कैसे होती है, ग्रोथ आप बहुत मल्टीपल टाइम से देख सकते हो, ठीक है। साइज में ग्रोथ होती है, सरफेस एरिया में ग्रोथ होती है, लिक्विड्स का हो जाएगा तो उनकी अलग हो जाएगी, तो different type of the growth हमारे पास होती है। और उसके दो कैरेक्टरिस्टिक क्या है, या तो ट्विन कैरेक्टरिस्टिक्स हमें कह सकते हैं। एक तो इंक्रीजिंग इन द मास, ठीक है, इंक्रीज इन द मास या तो इंक्रीज इन द नंबर हो सकता है। एक तो चीज देखना, मेरा हाथ है, हाथ नॉर्मल कितना है, छोटा सा है, छोटा नहीं है भैया, बहुत बड़ा है। अगर इसे छोटा कहोगे तो कैसे चलेगा भैया, ओके। तो दो टाइप से ग्रोथ कर सकता है, एक तो सरफेस एरिया बढ़ेगा, ठीक है, सरफेस एरिया बढ़ेगा तो इसका मास बढ़ेगा, ठीक है, तो मास बढ़ के कुछ ऐसा बड़ा हो जाएगा, या तो हो सकता है कि इसके अंदर सेल का नंबर बढ़ जाए, सेल का नंबर बढ़ जाए के बाद ये आपकी ग्रोथ हो जाएगी। तो इस टाइप का होने वाला है। प्लीज यहाँ पर गौर कीजिएगा, मैंने आपको एक चीज कही थी मेरे दोस्तों कि कैरेक्टरिस्टिक्स और डिफाइनिंग फीचर में क्या डिफरेंस है। कैरेक्टरिस्टिक मतलब क्या कि हाँ उसके अंदर वो प्रॉपर्टी हो सकती है, but what is the meaning of defining feature, कि अगर तू जिंदा है तो तेरे अंदर यह होना ही चाहिए। तो ये डिफरेंस होता है कैरेक्टरिस्टिक और डिफाइनिंग के बीच में। आई होप आपको समझ में आ रहा है। यस अंजलि वर्मा, यस। थोड़ा सा आगे जाएंगे मेरे दोस्तों, अभी ट्विन कैरेक्टर्स हमने देख लिए, एक तो मास बढ़ेगा या तो नंबर बढ़ सकता है, इस टाइप से हम ग्रोथ कर सकते हैं। अब ये रिप्रोडक्शन एनसीईआरटी के सभी पॉइंट्स, हर एक लाइन, हर एक पॉसिबल क्वेश्चन इस बुक के अंदर है जिसे हम आज कवर करने वाले हैं। अगर आप इस सीरीज को अटेंड करते हो तो I am very sure कि आपका एक सिंगल पॉइंट नहीं छूटेगा। इसके अंदर हम नीमोनिक्स भी कवर करने वाले हैं, ट्रिक्स भी कवर करने वाले हैं एंड क्वेश्चन की प्रैक्टिसिंग भी करने वाले हैं। बस देखो आपका living world थर्टी मिनट्स के अंदर कवर हो जाएगा एंड इतनी चीज़ें, इतनी ज़्यादा चीज़ें पसंद पसंद आएगी आपको। हर बार NCERT पढ़ के बोर हो जाते हो ना, मन नहीं करता, तो देख लो यार आपके लिए मैंने एक सप्लीमेंट्री ऑप्शन लाया हूँ मैं, ठीक है। तो फंजाइज के अंदर स्पोर्स होते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ स्पोर्स होते हैं, हम आगे जाके फंजाई किंगडम के अंदर पढ़ने वाले हैं। कोनिडियोस्पोर्स, बेसिडियोस्पोर्स, बहुत चीज़ें हमने पढ़नी बाकी है, ठीक है। फिर बाद में ईस्ट और हाइड्रा के बीच में आपकी बडिंग होती है। बडिंग मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों कि अगर सपोज जस्ट वेट सेकेंड, आपके पास एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, तो उसके क्या होता है, एक एक्सटर्नल आउटग्रोथ हो जाती है बॉडी में से। वो क्या होती है एक्चुअली, एक चीज़ देखना, ये दोनों आइसो नहीं होते हैं। एक तो आउटग्रोथ छोटी होती है नॉर्मली एंड जो आपका नॉर्मली बेसिक ऑर्गेनिज्म होता है वो बड़ा होता है। बट जब भी आपका ये आउटग्रोथ एक प्रॉपर वे में ग्रो होती है, एक्स्ट्रा आउटग्रोथ, तब ये क्या हो जाती है, डिटैच हो जाती है बॉडी से, तब जाके आपकी बडिंग हो जाती है। तो इसके अंदर हमने ये ऑप्शन देख लिया। अभी प्लानेरिया, प्लानेरिया मतलब हम प्लैथियालमिथिस कह सकते हैं क्या, उनके बीच में होता है ट्रू रीजनरेशन। तो इसके बीच में कैसे होता है मेरे दोस्तों, ये आपका एनिमल था, ठीक है, एनिमल कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो अगर मैंने इसके दिल के टुकड़े कर दिए बेटा, दिल के कैसे टुकड़े करेंगे भैया, इनके ही टुकड़े कर दिए, तो इसका हर एक पार्ट आपका अलग से ग्रो करेगा, एक नया ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। तो हमारे फिर रीजनरेशन यहाँ पर होने वाला है। बट एक सबसे खास इंपॉर्टेंट मुझे लगता है यहाँ पर हाईलाइट करने जैसा, ठीक है, आपके fungi, filamentous algae, protonema of the mosses and the आपका ये होता है, इसके अंदर आपका फ्रेगमेंटेशन होता है। चीज को याद करना, इस क्वेश्चन को याद करना। भैया स्लाइड की पीडीएफ मिलेगी क्या? I am very sure मिल जाएगी बेटा, I am very sure कि इसकी आपको पीडीएफ मिलने वाली है। यस, मैं थोड़ा सा छोटा दिखाई दे रहा हूँ क्या आज इस स्लाइड के अंदर, क्योंकि मैंने अपने आप को सेट ही कुछ ऐसा किया है कि मैं छोटा दिख रहा हूँ, मैं कल से इस सेट को थोड़ा सा हिला दूंगा। ओके, तो इस डायरेक्शन को आपको पढ़ना है, ये सिमिलर चीज़ आपको रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म के अंदर पाई जाएगी। तो ये क्वेश्चन दो जगह से आ सकता है। यस फाइन, अभी हम थोड़ा सा आगे जाएंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो जल्दी से, क्वेश्चन को पढ़ लो, क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, आपको सॉल्व करना है। आंसर भी दिया है नीचे वैसे तो, बट आंसर को देखना मत, सिंपल है। Isolated metabolic reactions in vitro क्या होती है बेटा, एक चीज देखना, मेटाबॉलिज्म को हम देख रहे थे, मेटाबॉलिज्म मतलब क्या होता है, हमारे बीच में रिएक्शंस होती है। तो हमारे बीच में रिएक्शंस होती है मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म के बीच में रिएक्शंस होती है। तो अगर जस्ट सपोज मेरे दोस्तों की अगर आपकी बॉडी के बाहर मैंने कोई रिएक्शन करवा ली, ठीक है, एक मैंने बीकर लिया, बीकर के अंदर एक रिएक्शन करवा दी, तो उस रिएक्शन को हम क्या कहेंगे, उस रिएक्शन को हम क्या कहेंगे, वो रिएक्शन तो लिविंग है, तो उस चीज़ की वजह से उसे हम लिविंग रिएक्शन कहते हैं। इस क्वेश्चन को नज़रअंदाज मत करना, ये क्वेश्चन NEET में पूछा जा सकता है, वर्थ इट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, ठीक है। मैंने स्टार लगाया है, इसका पीडीएफ मिल जाएगा, वर्थ इट क्वेश्चन, इसके ऊपर थोड़ा सा गौर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है मेरे दोस्तों, लिविंग एनिमल्स या तो ऑर्गेनिजम्स क्या क्या होते हैं, हम इसे डिस्कस करेंगे। इसका आंसर है बेटा, लिविंग ऑर्गेनिज्म एक तो सेल्फ रेप्लिकेटिंग होते हैं, ठीक है। सेल्फ रेप्लिकेटिंग मतलब क्या कि अगर हम एक, एक ग्रुप को देखेंगे, जैसे कि बेटा हम ग्रुप को देखेंगे, आ, ओके आप आज ज़्यादा बड़े दिख रहे हो, ओके ठीक है बेटा, ह्यूमंस को ग्रुप के, एक तो ह्यूमंस का मतलब हमारा लोग का ग्रुप देखेंगे तो हम सेल्फ रिप्लिकेट कर सकते हैं ना बेटा खुद से, मतलब या तो यहाँ पर रिप्रोडक्शन को भी कंपेयर कर सकते हो कि हम अगली वाली प्रोजेनी बना सकते हैं, दैट्स इट। सेकंड चीज़ है इवॉल्विंग। यस, इवॉल्विंग कैसे कि हम स्टार्टिंग में ह्यूमंस नहीं पैदा हुए थे, कुछ स्टार्टिंग में एक सिंगल सेल हुआ होगा, उसके बाद आपकी कुछ अदर फॉर्म्स बने, अदर फॉर्म्स बने, फिर बाद में आपकी मल्टी सेलुलर सेल्स बनी, ठीक है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स बने, एंड उसके बाद कई कई इवोल्यूशन करके हम बने। एंड आज से लेकर हज़ार साल बाद, ये तो एक बिलियन साल के बाद हमारे बीच में और कुछ भी मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं। हो सकता है कि हमारे बाल चले जाए, हो सकता है कि अपेंडिक्स चला जाए, हो सकता है कि ये वाला स्ट्रक्चर भी चला जाए। तो ये वाले स्ट्रक्चर हमारे अंदर, ये वाली सभी चीज़ें हमारे अंदर होने ही वाली, इन फ्यूचर भी होने वाली है। सेल्फ रेगुलेटिंग मेटाबॉलिज्म को कंसिडर कर लो। सेल्फ रेगुलेटिंग मतलब होम्योस्टेसिस इसके अंदर ले सकते हो, कई ऑर्गेनिजम्स के अंदर होता है, कई ऑर्गेनिजम्स के अंदर नहीं होता, मल्टीपल पॉसिबिलिटीज है। एंड ये इंपॉर्टेंट है इसे हाईलाइट करना। बेटा मैं ही इसे हाईलाइट करके देता हूँ, जब भी आपको इसका पीडीएफ मिलेगा, पीडीएफ हो सके तो इसका प्रिंट ले लो, क्योंकि ये बुक आपको कहीं ऑनलाइन पर नहीं मिलती है, मैंने बहुत ज़्यादा सर्च किया है, तो हो सके तो इसका एक जेरोक्स प्रिंट ले लो, क्योंकि बहुत बढ़िया बुक है। मैंने आज तक इतनी बढ़िया बुक कभी नॉर्मली देखी नहीं है। मैंने बहुत ज़्यादा बुक्स को रेफर किया है, बहुत ज़्यादा मल्टीपल ऑथर्स को। एक्चुअली ये ये जो बुक है ना, एक एक्चुअली एक क्लास की बुक है, ठीक है, एंड ये बुक आपको नॉर्मली कहीं पर नहीं मिलती, बट बहुत बढ़िया बुक है, तो आप इसके जेरोक्स प्रिंट ले सकते हो मेरे दोस्तों। फॉल्स रीजनरेशन क्यों नहीं होती? फॉल्स रीजनरेशन मतलब बेटा वैभवी किस डायरेक्शन में आप बोल रहे हो, किस डायरेक्शन में बोल रहे हो मुझे पता नहीं चला, ठीक है, मतलब आपका क्वेश्चन तो समझ में आ रहा है, बट किस एंगल में आपने क्वेश्चन पूछा वो चीज़ मुझे अभी तक अच्छे से पता नहीं चली। ओके, थोड़ा सा मैं इसे साइड में लेता हूँ, ठीक है। ओके, यहाँ पर देखना, आपके एनसीईआरटी के अंदर, आपके एनसीईआरटी के अंदर कुछ पॉइंट्स दिए जिसे हम अभी पढ़ने वाले हैं, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ने वाले हैं। बायोलॉजी जो होती है बेटा, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, story of life on earth होती है, ये चीज़ आपने कवर कर ली। Consciousness is being aware of the environment, मतलब क्या, हम कॉन्शियस हैं, हम जानते हैं कि एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है, हम जानते हैं कि बारिश आ रही है, हम जानते हैं कि धूप पड़ रही है, हम जानते हैं कि ठंड पड़ रही है। आपके यहाँ पर भी ठंड होगी ना? Okay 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 Vaibhav, okay बेटा, सही बात है। टाइम है ना, अभी भी काफ़ी डिप्रेस फील हो रहा है, अभी से भी हो जाएगा ना भैया, प्लीज़ इग्नोर मत करना, sorry to disturb you. Okay okay, X Y Z, I will not disturb you, you are not disturbing me, ठीक है। एंड uh, मैं कोई आपके मैसेज को नज़र नज़रअंदाज श्योरली नहीं करूँगा। एक चीज़ देखना, आपके दिल में वो चाह होनी चाहिए, आपके दिल में वो आग होनी चाहिए यार कि मुझे करके दिखाना है, कभी भी लेट नहीं होता। अगर कल NEET एग्जामिनेशन है एंड आप आज इस स्टेज पर हो ना एंड मुझसे पूछोगे कि भैया सच में मैं क्या कर सकता हूँ, अभी एक तो दिन बचा है, मैंने तो कुछ करके नहीं रखा है, तो मैं आपको एक्स वाई जेड में आपको एक सजेस्ट करना चाहूँगा कि तू एक दिन के लिए ना होना, तू ट्राई कर दे, तू अपना एक दिन के लिए तो बेस्ट दे दे। तो एक चीज़ है तेरे पास अभी भी तीन से लेकर चार महीने में नहीं जानता कि तू कितना स्कोर करेगा, छः सौ करेगा, सात सौ करेगा, मैं नहीं जानता, या तो तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, सौ कितना भी मैं नहीं जानता। पर मैं एक चीज़ जानता हूँ कि तू अभी एक चीज़ कर सकता है, ट्राई कर सकता है, ट्राई कर सकता है, मेहनत कर सकता है, मेहनत को छोड़ के और कुछ चीज़ तेरे पास है ही नहीं है। तू अगर अगर मेहनत करना चाहता है मेरे दोस्त, तू अभी उठ जा, मेहनत कर, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क कर, क्या पता यार तेरी मंजिल तेरे पास दौड़ के आएगी। हो सकता है कि तेरे नाम के आगे डॉक्टर लग जाए, बट तुझे मेहनत करनी पड़ेगी, तुझे बहुत कुछ डेडिकेशन करना पड़ेगा। तो ये तेरे ऊपर डिपेंड करता है, मैं क्या, मैं बस बोल के चला जाऊंगा बेटा, यस तू मेहनत कर, तेरा हो जाएगा। यस, तो सेल्फ कॉन्शियसनेस मतलब क्या होता है कि हम खुद के बारे में जानते हैं। जैसे कि हम देखना, हम क्या ह्यूमंस है, हमारे बीच में कितनी सिस्टम्स है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, रेस्पिरेशन सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, एंड बहुत कुछ हम अपने बारे में जानते हैं। हम अपने बारे में जानते हैं कि स्पर्म्स क्या होते हैं, ओम्स क्या होते हैं। हम अपने बारे में जानते हैं कि हमारी कम्युनिटी होती है, हम सो हम सभी लोग साथ में रहते हैं, तो हमारे बीच में क्या होता है, एक वन सेल्फ होता है, एक सेल्फ अवेयरनेस होता है। नंबर ऑफ नोन स्पेसीज कितनी है बेटा, नंबर ऑफ नोन स्पेसीज कितनी है, तो इस टॉपिक के अकॉर्डिंग 1.7 से लेकर 1.8 मिलियन है, एंड आपका जो इकोलॉजी है उसके अंदर भी 1.7 ही दिया है, तो इस चीज़ को भी अच्छे से याद करना। बायोडाइवर्सिटी मतलब क्या होती है बेटा, बायोडाइवर्सिटी मतलब number and the types of the organisms होते हैं। अगर अगर आप अपने नज़दीक में जाके देखोगे, सराउंडिंग में जाके देखोगे, तो वो different type of the animals, plants दिखाई देंगे। हर एक समय आप जब एरिया को बढ़ाओगे तब आपके नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स बढ़ जाएंगे, उसी तो हम कहते हैं बायोडाइवर्सिटी। अभी नेक्स्ट दो टर्म्स है, ICBN as well as the ICZN, important है। ICBN as well as the ICZN, international code for the botanical nomenclature, मतलब IC ICBN and international code for the zoological nomenclature. इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। लगने में तो बहुत ज़्यादा सिंपल लग रहा है, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया मेरे दोस्तों, यस अभी थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहेंगे तो एक चीज़ मैं आपके साथ सजेस्ट करना चाहता हूँ कि इस session को जो हमने इस एक सीरीज स्टार्ट की है, अगर सच में डेली अटेंड करना चाहते हो ना, तो एक चीज़ कि मैं आपको जो क्वेश्चन पूछूंगा ना उसके आंसर किया करो, क्योंकि क्वेश्चन को आंसर करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिल जाएगा। यस, थैंक यू भैया, yes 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 yes, okay, thank you बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरा काम है यार, <laughs> मेरे काम को मुझे करना पड़ता है, तो उसके लिए थैंक यू बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो बायनोमियल नॉमेनक्लेचर मतलब क्या, दो चीज़ें जिसके अंदर हम यूज़ करते हो, किसने दिया था, हमारे एक चचा थे कार्लस लिनस, लिनस चचा ने दिया था। तो बायनोमियल नॉमेनक्लेचर उसको ने दे दिया। उन्होंने क्या लिखा था, उन्होंने आपका सिस्टेमा नेचुरे इसे लिख डाला था, सिस्टेमा नेचुरे को लिखा था। तो अगर देखना कि बायनोमियल नॉमेनक्लेचर करना है कि आपके पास एक नई स्पेसीज डिस्कवर हो चुकी है, तो आप उसे नामकरण कैसे करोगे, नामकरण करना इंपॉर्टेंट है ना। आपका भी बचपन में नाम रखा होगा ना, बबली, बेटा, पिंकू, सोना, ऐसा कुछ तो नाम होगा, आई एम वेरी श्योर। तो रूल्स क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, रूल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। एंड जस्ट वेट सेकेंड, मैक्सिमम चांस है बेटा, मैक्सिमम चांस है कि इस पर क्वेश्चन आ जाए, मैक्सिमम चांस है, क्योंकि रूल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक चीज़ देखना, जब भी आप इसे अपने हाथ से लिखोगे मेरे दोस्तों, जब भी आप इसे अपने हाथ से लिखोगे तब इसे सेपरेटली अंडरलाइन करना पड़ेगा। एंड फॉर योर रेफरेंस देखो ये बुक कितनी बढ़िया है, एग्जाम्पल भी दिया है मेरे दोस्तों, इसके अंदर हाथ के थ्रू लिखा है एंड इसे हाथ के थ्रू लिखने के बाद इसे सेपरेटली अंडरलाइन भी किया है, सेपरेटली इंपॉर्टेंट है, मतलब इसे हम साथ में अंडरलाइन नहीं करेंगे। जस्ट सपोज कि मेरा नाम क्या है, एक जस्ट सपोज कि मेरा नाम है Vaibhav Deshmukh, ये मेरा साइंटिफिक नाम है, ठीक है। तो Vaibhav is the genera and the Deshmukh is the species, okay species and the genera, उल्टा बोल दिया। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, जब भी हम अपने हाथ से लिखेंगे तब इसे सेपरेटली अंडरलाइन कर देंगे, वैभव को सेपरेटली अंडरलाइन, देशमुख को सेपरेटली अंडरलाइन कर देंगे। फिर बाद में अभी मेरे पीछे ये छुप रहा है, मैं थोड़ा सा साइड में चला जाऊंगा, क्या क्या कर सकते हैं हम, पॉसिबिलिटी क्या है, वेट सेकंड, मुझे पॉसिबिलिटी देखने दो। यस अभी विजिबल है, ये थोड़ा सा okay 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 okay, मैं थोड़ा सा साइड में जाके आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो आप देखना जब भी आप इसे प्रिंट करोगे तो ये क्या होना चाहिए, इटा इटैलाइज होना चाहिए, मतलब क्या इटैलिक्स में इसे प्रिंट करना है। जब भी आप इसे इटैलिक्स के अंदर प्रिंट करोगे ना मेरे दोस्तों, तो ये अपना ओरिजिन दिखाता है, जिसका लैटिन ओरिजिन होता है, ओरिजिन लैटिन में होता है, प्रिंट करते हैं इटैलिक्स में। याद कर लो, चलो मेरे मेरे पीछे बोलो जल्दी से, साक्षी सीताराम जल्दी से मेरे पीछे बोलो, वैभव जल्दी से मेरे पीछे बोलो, ठीक है। हम क्या करते हैं, इससे प्रिंट करते हैं इटैलिक्स के अंदर, जल्दी से मेरे पीछे प्रिंट करते हैं इटैलिक्स के अंदर, और इसका ओरिजिन हमें शो करता है ये वाला Latin, origin Latin printed in italics. Yes आपने होप सो किया होगा, अगर किया है तो NEET को शॉर्ट शॉर्ट क्रैक करने वाले हो। जीनस जो आपका स्टार्ट होता है वो आपके कैपिटल लेटर से होता है, जैसे कि यहाँ पर दिया है मैंजीफेरा इंडिका के अंदर। एंड स्पेसीज जो होता है बेटा वो आपका स्मॉल लेटर से इंडिकेट किया जाता है। तो आपके पास एक आम, आप सब लोगों को आम पता ही होगा, पसंद ही होगा, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन के सामने है, मैंजीफेरा इंडिका। तो यहाँ पर एक चीज़ देखनी है, आपका जीनस है या आपका स्पेसीज है। जीनस की स्टार्टिंग हमने कैपिटल लेटर से की है। तो these are the few points जो कि आपको अच्छे से याद करनी चाहिए। ओके, मैं बीच बीच में ब्लर होता हूँ ना। जो सुना भैया कितनी देर पहले क्लास स्टार्ट हो चुका है, अभी एक थोड़ा देर हो चुका है, ज़्यादा नहीं है, थोड़ी देर से पहले, ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है बेटा, ठीक है। एक चीज़ देखना, मैं एक चीज़ आपको और एक चीज़ अच्छे से याद बताना चाहता हूँ। हमारे बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के अंदर दो चीज़ें होती है खास करके। तो स्टार्टिंग होता है जीनस, ठीक है, एंड उसी के साथ हम जोड़ते हैं स्पेसीज को। बट आपने बहुत बार पढ़ा होगा कि स्पेसिफिक इपिथेट कहते हैं इसे, हम स्पेसीज नहीं कहते, स्पेसिफिक इपिथेट कहते हैं। तो उसका रीज़न क्या होगा यार, पॉसिबल रीज़न क्या हो सकता है कि उसे हम इपिथेट क्यों कहते हैं? क्योंकि इपिथेट का मीनिंग होता है ऐड ऑन करना, किसी भी चीज़ के साथ ऐड ऑन करना। तो जीनस के साथ ऐड किया, इसकी वजह से हमने स्पेसीज, स्पेसिफिक इपिथेट ऐसे कहा। तो इस चीज़ की वजह से साइंटिफिक नाम के अंदर में से यूज करते हैं मेरे दोस्त। तो अब एक चीज़ देखना कि फर्स्ट स्टेप टैक्सोनॉमी के अंदर कौन सी है, एनसीईआरटी की लाइन है, इंपॉर्टेंट है।
एनसीईआरटी की लाइन है, इंपॉर्टेंट है, क्या हो सकती है मेरे दोस्तों? टैक्सोनॉमी करनी, टैक्सोनॉमी पता है ना आपको, टैक्सॉन हम डिवाइड करते हैं तो उसके अंदर सबसे पहली चीज़ आइडेंटिफिकेशन करते हैं। तो इसका मैं आपको एक लॉजिक बता देता हूँ। अगर किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ कोई भी होने दो, ऑर्गेनिज्म है, प्लांट है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, कुछ भी होने दो, अगर उसे नाम देना है ना तो उसे समझना पड़ेगा, जानना पड़ेगा कि हाँ हम जिस चीज़ के बारे में बात करें तो वही चीज़ है। तो उस चीज़ के लिए सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ आइडेंटिफिकेशन होता है, किसी भी चीज़ को पकड़ना समझना इंपॉर्टेंट होता है। टैक्सॉन मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों? हमारी टैक्सॉन मतलब कैटेगरी होती है, एंड टैक्सोनॉमी मतलब हमारी कैटेगराइजेशन, इसे आप कह सकते हो, ठीक है। टैक्सॉन मतलब हमारी बस कैटेगरी होने वाली है। सिस्टमैटिक्स जो होता है बेटा हमारा हिस्ट्री होता है, ठीक है। तो हम इसे सिस्टमैटिक्स के अंदर पढ़ते हैं क्योंकि हम इसे हिस्ट्री के थ्रू जानते हैं बेटा। You study the organism as a part of evolution and you study its relationships, ठीक है। तो एक चीज़ देखना, हम क्या करते हैं हमारे पूरे फर्स्ट यूनिट के अंदर, second unit as well as the third unit के अंदर हमने क्या किया था, प्लीज थोड़ा सा गौर से सुनिएगा। हमने क्या किया, स्टार्टिंग फर्स्ट यूनिट में देखा कि क्या लिविंग होता है, क्या नॉन लिविंग होता है। सेकेंड चैप्टर में देखा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन कैसे वर्क करता है, हमने बस क्लासीफाई किया। तो यही सेम चीज़ है बेटा, हमने प्लांट किंगडम के अंदर भी वही किया, एनिमल किंगडम के अंदर भी वही किया। मतलब क्या किया, हमने एनिमल्स को डिफाइन किया, समझा कि एनिमल कैसा है, इसके अंदर कौन से कैरेक्टरिस्टिक है। इस चीज़ को समझने के बाद हमने और एक सेकेंड चीज़ की, वो क्या की, हमने उसे कैटेगराइजेशन किया, हमने उसे कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। तो ये सभी चीज़ें हमने क्यों की थी मेरे दोस्तों, क्योंकि हम इसके बीच में रिलेशनशिप जान सके, एवोल्यूशन को पढ़ सके, इस चीज़ की वजह से। तो अभी हमें एक चीज़ और करनी है, ये वाली चीज़ आपको याद होनी चाहिए। मैं थोड़ा सा साइड में हटता हूँ ताकि आपको दिखाई दे बेटा, देख लो जल्दी से देख लो। I am very sure कि आपको आता होगा, आता है ना अच्छे से कैटेगरी? यस। बाकी पढ़ाई कैसे चल रही है आपकी, पढ़ लो इस चीज़ को, याद करो, मैंने याद करने के लिए समय दिया है आपको। पढ़ाई वगैरह कैसे चल रही है आपकी? यस प्रिया, हर रोज़ आपको इस वक्त पर आना है, या तो मैं जब आपको एक टाइम शेयर कर दूंगा तब आना है, ठीक है। अच्छी चल रही है, बहुत बढ़िया। ट्रिक है मेरे पास, एक ट्रिक थी बट वो मेरी खुद की ट्रिक थी बेटा। मतलब कैसे थी कि यस जी, मतलब मेरी एक फ्रेंड थी जिसका नाम यस जी था, ओके। तो यस मतलब क्या था उसका नाम था, जी मतलब उसका कोई सरनेम था। तो यस जी ची फैमिली ओरडली क्लास फाइलम किंगडम, ये मेरी ट्रिक थी। तो ये अपनी अपनी ट्रिक बना लो, मेरी ट्रिक आपके पल्ले नहीं पड़ने वाली। तो कैसे होता है यार देखना, सबसे पहले हम क्या कहते हैं, सबसे नीचे, सबसे पहले बेसिकली आपकी स्पेसीज होती है। जैसे ऊपर जाओगे तब डिफाइन करेंगे हम जीनस के अंदर, जैसे ऊपर जाओगे और हम फैमिली के अंदर डिवाइड करेंगे, डिफाइन करेंगे। जैसे और ऊपर जाएंगे तब ऑर्डर के अंदर करेंगे, ऑर्डर के ऊपर क्लास होता है, और क्लास के बाद अगर एनिमल किंगडम है तो फाइलम होता है, अगर प्लांट है तो डिवीजन होता है। इस चीज़ को अच्छे से याद करना, एनिमल्स के लिए फाइलम होता है, प्लांट्स के लिए डिवीजन होता है। तो अगर हम बात करेंगे एंजियोस्पर्म्स की, टेरिडोफाइट्स की, उसी के साथ ब्रायोफाइट्स की, तो वो डिवीजन है बेटा।
तो डिवीजन है। एंड जब हम बात करेंगे कि टिनोफोरा है आपका, सिलेंट्रेटा है, उसके बाद आपके प्लाटी हेलमिन्थिस है, एस्केलमिन्थिस है, तब हम बात करते हैं फाइलम्स की, ठीक है। तो फाइलम स्पॉन्जेस, फाइलम आपका वो अलग चीज़ हो जाएगी। एंड सबसे ऊपर होता है सबके चचा, चचा का नाम है किंगडम। तो प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम, ये चीज़ें हम अच्छे से पढ़ते हैं, ठीक है। मुझे सर्दी हो चुकी है, इट्स वेरी नेचुरल थिंग, तो यहाँ पर कोई प्लीज़ बुरा नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए एक क्वेश्चन है, as we go higher from species to the kingdom in a taxonomic hierarchy, the number of common characteristics. Simple question है, क्वेश्चन सॉल्व करो जल्दी से। जैसे ही हम ऊपर जाते हैं, कहाँ ऊपर जाते हैं, स्पेसीज से लेकर किंगडम की तरफ, तो आपके कॉमन कैरेक्टरिस्टिक के बारे में क्या होता है, क्या होता है कॉमन कैरेक्टरिस्टिक क्या हो जाएगी? ओके भाई भाई वेरी नाइस, ऑब्वियसली डिक्रीज होती है। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा कॉमन कैरेक्टर्स आपके स्पेसीज में होते हैं। यहाँ पर लिख लो जल्दी से, यहाँ पर मैंने स्पेसीज को हाईलाइट किया है, तो maximum common characteristics, maximum common characters, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स या तो कैरेक्टर्स मैंने लिख सकते हो। एंड सबसे मिनिमम इसके बीच में होने वाले, ठीक है। इस किंगडम को भी कर लो हाईलाइट, और किंगडम के बीच में सबसे मिनिमम होते हैं कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स। ये सब जब भी आप ऊपर जाओगे तब आपके कम होते जाने वाले हैं। यस, आई होप कि आपको पता चला होगा। हम थोड़ा सा आगे जाएंगे, हमने एक क्वेश्चन कवर कर लिया है, हमने एक और एक बढ़िया पेज कवर कर दिया है। तो ये चीज़ थोड़ी सी आपकी NCERT की है, बट NCERT में इतना ज़्यादा डीप नहीं दिया है जो मैं आपको अभी पढ़ाने वाला हूँ। एक चीज़ देखना, फैमिली के लिए हम सफिक्स यूज करते हैं ए सी ए ई, ठीक है। फैमिली के लिए हम सफिक्स क्या यूज करते हैं, ए सी ई ए ई, ठीक है। तो ये हम फैमिली के लिए यूज करते हैं। सोलेनम नाइग्रम आपका मकोई होता है, एंड सोलेनम आपका मेलेग्नोगा आपका ब्रिंजल होता है, ये आपकी सोलेंसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। अभी देखना फेलिडिया फैमिली, इस फेलिडिया फैमिली को देखेंगे, इसके बीच में क्या क्या आता है मेरे दोस्तों। फेलिडिया फैमिली के अंदर आपका पैंथेरा आता है, पैंथेरा के अंदर बिग कैट्स आती है। एक चीज़ देखना, आपने कभी शेर को देखा है? लाइव में देखने की कोई जरूरत नहीं है, शेर को देखा होगा कभी तो। शेर देखा है क्या बेटा? सुनने वाला शेर नहीं, देखने वाला शेर देखा होगा, I am very sure, ठीक है। तो शेर होता है, फिर बाद में हमारे पास लायन होता है, बहुत चीज़ें होती है, एंड लिपार्ड वगैरह होता है। तो ये जो होता है ना, कभी आपने देखा है कि वो कैट की तरह दिखते हैं, ठीक है, मांजर जिसे मराठी में कहते हैं, तो वो कैट की तरह दिखते हैं, कुछ रीज़न होगा उसके पीछे। यस, तो वो बड़ी वाली कैट होती है यार। हमारे बीच में घर में जो छोटी कैट होती है ना, उनके भी ऐसे नुकीले नेल्स होते हैं, वो भी हाँ ठीक है कि वो मीट खाती है, दूध पीती है, बट ये भी मीट खा सकती है, ठीक है बेटा। तो एक चीज़ देखना, हमारे ये पैंथेरा के अंडर आती है। पैंथेरा मतलब आपकी बिग कैट्स होती है। पैंथेरा लियो लायन हो जाएगा, पैंथेरा पैरडस मतलब लिपर्ड हो जाएगा, एंड पैंथेरा टिग्रिस मतलब आपका टाइगर होने वाला है मेरे दोस्तों, ठीक है। तो इस पेज को फिर से एक बार पढ़ लो, तब तक के लिए मैं एक छोटा ब्रेक लेके आता हूँ, ठीक है। पढ़ लो, पढ़ लो, इसको पढ़ लो, मैं तब तक के लिए एक सेकंड के लिए छोटा ब्रेक लेके आता हूँ।
पढ़ लिया रे, पढ़ लिया होगा आई होप आपने। क्लियर नहीं दिख रहा है, ओके ओके कोई बात नहीं, नेक्स्ट पेज के ऊपर जाएंगे। इसका पीडीएफ तो मिलने वाला है ना आपको, पीडीएफ तो मिलने वाला है। अभी देखना, अभी हमने बा, बात की थी बड़े वाली कैट्स की। Just wait a second, let me connect it. उन्होंने क्या की थी, बात की थी बड़े वाली कैट की, मतलब आपकी जो बिल्ली होती है वो बड़ी वाली होती है, ठीक है, पैंथेरा वाली। तो अभी हम थोड़ा सा और ज़्यादा डिस्कस करेंगे इस चीज़ को। हमारे जो फेलिस होते हैं बेटा, फेलिस मतलब हमारी स्मॉल कैट्स होती है, इसकी ऑर्डर आपकी पॉलीमोनियल्स होती है, ठीक है, इस चीज़ को याद करना है। प्लांट स्पेसीज, प्लांट फैमिलीज आपकी होती है कॉन्वेलेसिया एंड आपकी सोनेलिसिस के बीच में आने वाली है। ऑर्डर आपका कार्निवोरा है, आपकी एनसीईआरटी का सभी डेटा है। एंड एनिमल फैमिली जो है जैसे कि आपकी फेलिडी हो जाएगी एंड द कैनिडे हो जाएगी। तो हमने यहाँ पर लास्ट पेज के अंदर कवर डिस्कस किया था कि आपके प्लांट्स के अंदर क्या सफिक्स यूज़ किया जाता है, एनिमल्स के अंदर क्या यूज़ किया जाता है, ये चीज़ हमारी हो चुकी है। तो पर आपके लिए एक सजेशन है, स्टडी टेबल 1.1 पेज नंबर 11 है एनसीईआरटी का 11 का। तो अगर यहाँ पर आपको इस चीज़ को याद करना है तो आपके लिए एक सजेशन है। तो इस चीज़ को याद करने के लिए वो वो वाला टेबल है ना जिसके अंदर आपको सभी चीज़ें दी है, तो उस टेबल को याद करने के लिए आपको खुद से उस टेबल को बनाना है। एंड जहाँ पर भी आप पढ़ाई को बैठते हो, इवन वॉशरूम के अंदर जहाँ पर पॉटी के लिए बैठते हो वहाँ पर भी स्टिक कर सकते हो, कई बार भी कर लो, जहाँ पर आप अपना कुछ टाइम स्पेंड करते हो दिन का, ठीक है, जहाँ पर आप पढ़ाई करते हो, कुछ बैठते हो वगैरह, ठीक है, तो पर आप जाके स्टिक कर सकते हो एंड वो चीज़ें आपको कुछ दिनों के बाद याद हो जाएगी। तो यहाँ पर खुद से आप अपनी ट्रिक बना सकते हो मेरे दोस्तों। जैसे कि एक निमोनिक्स है, ये जो ऑथर है बुक की उनका, ठीक है, Anacardiaceae is related to mango, तो उन्होंने याद किया था कि एनाकोंडा मैंगो <laughs> खाता है। तो yes it's terrible I know, and yes it is a terrible and yes, but या आप कुछ भी ट्रिक याद कर सकते हैं। तो यहाँ देखना आउट ऑफ सिलेबस पॉइंट है, यहाँ तक हमारा बस टॉपिक है, बस मुझे 10 मिनट दीजिएगा, हमारा सभी चीज़ें कवर हो जाएगी। मेटाबॉलिज्म क्या होता है सीताराम, मेटाबॉलिज्म मतलब क्या होता है, एक चीज़ देखना, आप एक चीज़ देखोगे ना, हमारा बॉडी का लेवल जो है ना वो सेल्यूलर लेवल है, मतलब क्या है, हम तो ऑर्गन सिस्टम है बट किस सेल से बने हैं। हमारे अंदर बहुत ज़्यादा केमिकल्स है, बहुत ज़्यादा एंजाइम्स है, केमिकल्स है, एक चीज़ बनती है दूसरी चीज़ बनती है, एक चीज़ को डिस्ट्रॉय किया जाता है। तो जितनी भी sum of total chemical reactions होती है ना, उसे बेटा आप मेटाबॉलिज्म के अंदर ले सकते हो। तो अगर मैंने बहुत बेसिकली बताया तो इसका आंसर यही होने वाला है। अगर डीप बताना है तो मैं आपको कभी हमारे डिटेल सेक्शन के अंदर बता दूंगा बेटा। कैटाबॉलिज्म, एनाबॉलिज्म, हाँ यस वैभवी सही बात है बेटा, इसके अंदर आ जाएगा the sum of chemical reactions you can say. तो एक चीज़ देखना, यहाँ तक हमने कवर कर लिया है। हर्बेरियम मतलब क्या होता है, तो बीइंग अ बैम स्टूडेंट, ठीक है, मुझे ये सभी चीज़ें करनी पड़ती है। तो what is meaning of herbarium?
हम क्या करते हैं कि कुछ प्लांट स्पेसीज, प्लांट स्पेसीज लेते हैं। तो प्लांट स्पेसीज को लेने के बाद हम उसे क्या करते हैं, एक नोटबुक लेते हैं, ठीक है। जस्ट सपोज कि मैंने एक नोटबुक लिया है, नोटबुक के अंदर मैं उसको बंद करता हूँ उस प्लांट स्पेसीज को, और कुछ हफ्तों के लिए मैं उसे बंद करके रख देता हूँ। तो कुछ हफ्तों के बाद वो जो मेरी प्लांट की स्पेसीज थी वो सूख जाएगी। क्या हो जाएगी, सूख जाएगी, ड्राई हो जाती है, ठीक है। तो ड्राई होने के बाद मैं एक पेपर लेता हूँ, वहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन होती है, मुझे उसे फिल करना होता है, वहाँ पर मैं उस प्लांट के जो ऑर्गन होता है उसे मैं चिपका देता हूँ। हो सकता है कि पत्ता है, हो सकता है कि रूट है, हो सकता है कि फ्लावर है, कुछ भी हो सकता है। जिस प्लांट का जिस जो पार्ट हम यूज़ कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसे हम चिपका सकते हैं। तो हर्बेरियम क्या होता है, सबसे खासियत हर्बेरियम के ऊपर क्या क्या लिखा हुआ होता है कि किसने उस प्लांट के पार्ट को कलेक्ट किया है, किसने किया है, आपने किया है तो आपका यहाँ पर नाम हो जाएगा कि then Vaibhav collected the plant, ठीक है, पार्ट ऑफ द प्लांट, ये चीज़ उसके अंदर आ जाएगी। एक्सक्यूज मी, ठीक है। सेकंड हो जाएगा कि ये कहाँ से कलेक्ट किया है, प्लेस। तो मैं कहाँ से करूँगा, ऑब्वियस चीज़ है कि मैं अमेजोन में जाऊँगा, अमेजोन फॉरेस्ट में जाऊँगा। Then when it was collected, आज की डेट क्या है, आज की डेट है दस, ठीक है, तो दस तारीख को। All sort of names, English नाम लिखेंगे। किसी एक प्लांट का बता दो, किसी एक प्लांट का, ठीक है, चलो मैंगो, ठीक है, मैंगो लोकल में इसे हम कहते हैं आम, साइंटिफिक में, साइंटिफिक में कहते हैं Mangifera indica. Please give me a second, excuse me, I am very sorry कि आज मुझे सर्दी हो चुकी है, बट इसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता। इसके लिए जो वायरस थे वायरस मेरे अंदर चले गए एंड मेरी इम्यूनिटी उन्हें ज़्यादा काउंटरैक्ट नहीं कर सकी। So that's why I am getting sick, but still मैं session तो कंटिन्यू करूँगा बेटा, क्योंकि हमारे पास वक्त कम है। तो I am very sorry for it. अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो please, it is a very natural, you are going to be doctor, so you have to manage it, ठीक है। हम थोड़ा सा आगे जाएंगे, प्लांट्स की फैमिली लिखते हैं, प्लांट की फैमिली लिखते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें हमें लिखती है। हर्बेरिया का इंपॉर्टेंट क्या है, हर्बेरिया हमारे लिए क्विक रेफरल सिस्टम है। तो जस्ट सपोज एक, एक प्लांट है, ठीक है, जो कि बस अमेजोन फ्लावर में, अमेजोन फॉरेस्ट में मिलता है बेटा, ठीक है। तो अगर मुझे उस चीज़ को पढ़ना है तो मुझे अमेजोन में जाना पड़ेगा। जब भी मुझे उस प्लांट को देखना है, पढ़ना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, अमेजोन में जाना पड़ेगा। यहाँ से अमेजोन बहुत ही ज़्यादा दूर है, तो उस चीज़ के लिए आपके पास आपका जो हर्बेरिया है एक क्विक रेफरल सिस्टम बन सकता है। दो मिनट में देख लिया, दो मिनट में प्लांट कैसा था पता चल गया, उसके लीव्स देख लिए, पत्ते देख लिए, फील कर लिए, खत्म, दैट्स इट. म्यूजियम्स, म्यूजियम क्या करते हैं, preserve plants and animal collections होते हैं। कई बच्चे सोचते होंगे ना कि भैया म्यूजियम के अंदर प्लांट्स भी होते हैं क्या? हाँ बेटा होते हैं। हाँ बेटा, म्यूजियम के अंदर हम वो चीज़ कंजर्व करते हैं जो कि अभी हमें करनी चाहिए, जो कि प्रॉपरली एग्जिस्ट नहीं करती है, जो कि बहुत ही रेयर है, या तो कुछ ऐसी चीज़ें जो कि हिस्ट्री से बिलोंग करती है। एज लाइक देखना, किसी साल में Vaibhav Deshmukh ने ये पेन यूज़ किया था, ठीक है। एक्चुअली म्यूजियम के अंदर, हाँ ठीक है, वो अलग सी चीज़ हो जाएगी, बट स्टिल हाँ चलो, Vaibhav Deshmukh सर की बॉडी कुछ ऐसी दिखाई देती थी तो उसे हमने प्रिजर्व करके रख दिया, ठीक है। मैन के अंदर वगैरह कुछ भी कर सकते हैं। अभी हम देखें कि बॉटेनिकल गार्डन्स एक्स सितु या इन सितु, जल्दी बता दो। Botanical gardens ex situ conservation या इन सितु है, जल्दी से यू कैन डू इट, जल्दी बता दो।
जल्दी से जल्दी से। एक्सितु है, कैसी है बुक्स लाइक, ओके एक्सितु है, वेरी फाइन, वेरी गुड बेटा, ठीक है। तो एक चीज़ देखना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बोटेनिकल गार्डन्स मतलब क्या कि जो प्लांट्स एक्चुअली अभी एग्जिस्ट होने वाले हैं, बहुत दिनों तक नहीं टिक सकते, कुछ ऐसे प्लांट है, कुछ ऐसे मेडिसिनल प्लांट है जिसे कि एक्चुअली बहुत ज़्यादा लोग तोड़ते हैं, तो उस चीज़ को हम क्या करेंगे, कंजर्व करने के लिए इस गार्डन में उगा सकते हैं। क्यू में है इंग्लैंड के अंदर, लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड है, पूरे दुनिया में सबसे बड़ा बोटेनिकल गार्डन आपके क्यू इंग्लैंड के अंदर पाया जाता है मेरे दोस्तों, ठीक है। इंडियन बोटेनिकल गार्डन है आपके हावड़ा इंडिया के अंदर, हावड़ा इंडिया के अंदर। नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है लखनऊ के अंदर, Lucknow is lucky it gets to do research, ठीक है। तो इस चीज़ को याद करने के लिए आपके पास ट्रिक है, लखनऊ लकी है, उससे रिसर्च करने में मिलती है क्योंकि यहाँ पर आपका रिसर्च इंस्टीट्यूट होने वाला है मेरे दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आपका की आता है। What is the meaning of key? Key मतलब मेरे दोस्तों आपकी चाबी नहीं होती है, की मतलब आपकी चाबी नहीं होती है, की मतलब आपका कुछ अलग स्ट्रक्चर होता है। बेस्ड ऑन द कॉपलेट्स होता है, कॉन्ट्रैक्टिंग कैरेक्टर्स इन पेयर होती है, मतलब क्या दो स्ट्रक्चर होते हैं, एक तो ए वाला या तो ए वाला, इन दोनों में से आपको एक चूज करना पड़ता है, इन दोनों में से आपको एक चूज करना पड़ता है। उसके बाद देखना कि एक चीज को हम एक्सेप्ट करेंगे, दूसरी को रिजेक्ट कर देंगे, एक चीज को एक्सेप्ट दूसरी को रिजेक्ट कर देंगे। चीज हमारी एनालिटिक होती है इन नेचर, मतलब मीनिंग क्या होता है कि ये की है या नहीं है, इस चीज को पता करना मतलब हमारा एनालिटिक नेचर उसका शो करता है। उसके बाद हमें थोड़ी और चीज देखनी है, फ्लोरा। फ्लोरा मतलब क्या होता है, इंडेक्स होता है प्लांट स्पीसीज का, जो कि एक एरिया में फाउंड हो सकती है। Again I need a small break, please excuse me, just small break, one minute. I hope कि आपने पढ़ रखा होगा, आई होप कि आपने पढ़ रखा होगा, यस ठीक है। तो फ्लोरा मतलब क्या होता है, एक इंडेक्स होता है हमारी प्लांट स्पीसीज का। फ्लोरा के अंदर प्लांट स्पीसीज आता है, तो आप याद कर सकते हो कि फ्लोरा मतलब आपका एक फ्लावर है, तो फ्लावर होता है प्लांट को, तो यह प्लांट स्पीसीज के भी रिलेटेड होने वाला है। मैनुअल, मैनुअल मतलब क्या होता है, किसी भी स्पेसीज के नाम आपके किसी एक एरिया में जो पाए जाते हो, ठीक है। मोनोग्राफ मतलब क्या होता है, मोनो का मीनिंग एक सिंगल होता है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा मेरे दोस्तों, मोनो मीन्स आपका वन। तो किसी भी एक चीज़ के रिलेटेड जब भी आप किसी एक टैक्सॉन के रिलेटेड पढ़ाई करते हो तो उसे मोनोग्राफ कहते हैं, एंड कैटलॉग्स भी उसी चीज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं। फैमिली जो होती है बेटा कैरेक्टराइज की जाती है vegetative as well as the reproductive characters के बीच में या तो फीचर्स के बीच में। ये आपकी एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंट लाइन है, प्लीज इसे हाईलाइट कीजिएगा, ठीक है, हाईलाइट करो जल्दी से। Families are characterise on the basis of both vegetative as well as the reproductive features, ये हमारा था, ठीक है। अभी हमारे पास बहुत कम सिलेबस बचा है, बस एक लास्ट का क्वेश्चन है और लास्ट का एक पॉइंट है। उसके बाद आउट ऑफ एनसीईआरटी पॉइंट है, अगर आप बोलोगे कवर करना है तो करता है, नहीं तो स्किप करते, क्योंकि आउट ऑफ एनसीईआरटी पॉइंट नहीं पूछे जाते नीट में। सोलैंसी, सोलैनम, पेटूनिया, डटूरा, इसकी ट्रिक है एस पी डी, ठीक है। सोलैंसी फैमिली में क्या आता है, सोलैनम आता है, पेटूनिया आता है, डटूरा आता है, तो इसकी ट्रिक है मेरे दोस्तों एस पी डी।
तो prime source of taxonomic study जो होता है कलेक्शन ऑफ एक्चुअल स्पेसिमेंट्स होता है। ये NEET में क्वेश्चन आने वाला है इस साल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी अच्छे से याद कर लेना। एक क्वेश्चन है आपके लिए, आप इसे सॉल्व कर सकते हो मेरे दोस्तों। तो यहाँ पर आपको पूछा है कि अरेंज करना है फॉलोइंग को, तो सिंपल सी चीज़ है बेटा, हम क्या करेंगे, स्पेसीज से किंगडम तक जाएंगे और जो चीज़ें हमें अच्छे से दिखाई देगी उसका आंसर होने वाला है। तो यहाँ पर स्पेसीज से ज़्यादा कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, उससे कम आपके जीनस के अंदर, उससे कम फैमिलीज के अंदर, उससे कम क्लास के अंदर होते हैं। तो मैंने इस पूरे टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से कवर किया है, ठीक है। मज़ा आ गया ना। तो इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, जिसका नाम होने वाला है Unacademy NEET express, Unacademy NEET express. तो इस चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, आपको वहाँ पर सभी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। एंड यस, यहाँ पर थोड़ी सा आउट ऑफ NCERT पॉइंट है जिसे आप खुद से पढ़ सकते हो, जो कि आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे। तो यस, जल्दी मिलते हैं नए session के अंदर, तब तक के लिए bye bye, have a nice day. तो इस session को मैं एंड कर रहा हूँ, ठीक है। कुछ डाउट है तो अगले session के लिए भी लाना, अगर अभी पूछने तो अभी भी पूछ सकते हो। Yes, bye bye, have a nice day, take care my friends. And शाम में वेट सेकेंड, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट हमारी ना हर रोज़, अरे क्या हो रखा है, जस्ट वेट अ सेकेंड, हमारी हर रोज़ शाम में आठ बजे, ठीक है, हमारी शाम में हर रोज़ आठ बजे अनअकैडमी पर Special Classes होती है। स्पेशल क्लास होता है जो कि टोटली फ्री में होता है, तो उसे अटेंड कीजिएगा। हमारा कोड है बेटा VD1,